हेलो फिर्स पीटा यहां पर हम डिसकस करेंगे कंसेप्ट अव वैंट चेंगे बहुत इंपॉर्टन कंसेप्ट है एक्जाम में श्यूर रिस के पर कुशन बनेगा वैंट चेंग इस असो नोन एस मुल्टी पॉइंट टक्सेशन करते हैं फिर्ट वैचन मैं श्यूरो थे मनॉफैक्च्टर थे मैंन। डिस्ट्रिट्र थे हैं ठीडर थे स्थे पर्स बोल्यू चेनš फिर्टी रिटेलर कंसील किन्सुमर मैंट चेन लेजर से शुरु थे विटा मगर क्विटेलर पर रोती है Every person who is selling the goods is covered under wet chain but final consumer कभी wet chain का हिसा नहीं होता तो practically यह कहा जा सकता है wet chain manufacturer से start होकर retailer पर खत्म हो जाती है ठीक है और wet chain के बीच में दो लोग होते हैं distributor and wholesaler manufacturing group sale किया है distributor को for 2000 रुपीस distributor same product sale करता है to wholesaler for 2200 रुपीस wholesaler यही product sale कर देता है to retailer for 2500 रुपीस and retailer ultimately product sale कर देता है to consumer for 3000 रुपीस ठीक है वे रसुमिंग और अल देलर्स आर रिजिस्टर्ड अर रिजिस्टर्ड अर वाट का सिंगल रेत है चार पसेंट तो वाट पेवल बाई manufacturer कितना वेट पे करेगा manufacturer का वेट पेवल वेट पेवल कैसे निकाला जाता है output tax minus input tax तो what is the output tax of the manufacturer 2000 रुपी का 4% पेटे यह आएगा 80 रुपीस manufacturer ने कोई भी input tax पे नहीं किया है raw material purchase किया है and question because normally silent होता है तो input tax nil हो जाएगा वेट पेवल कितना होगा 80 रुपीस now what is the वेट पेवल बाई distributor on goods distributor का output tax निकाला जाएगा 2200 रुपीस पर 4% पर 88 रुपीस और input वेट है वेटा 80 रुपीस तो वेट पेवल कितना होगा 8 रुपीस then वेट पेवल बाई whole seller whole seller का output tax कितना होगा 100 रुपीस और input tax कितना पे किया था 88 रुपीस जिसका output tax पाना गया था by distributor तो वेट पेवल बाई whole seller कितना होगा 12 रुपीस and ultimately retailer ने जब goods sale किये है consumer को for 3000 तो वेट पेवल बाई रुपीस तो वेट पेवल बाई रुपीस input tax credit कितना लेगा 100 रुपीया तो वेट पेवल कितना होगा 20 in this way what is the total वेट collected by government 80 plus 8 plus 12 plus 20 equal to 120 total होगा पेटा 120 रुपीस और आप यसे cross check कर सकने है what is the last sales by retailer to consumer that is 3000 रुपीस and what is the वेट पेवल that is output वेट 4 पर सेंट 120 रुपीस तो government को last sales पर जितना tax है वो मिलना चाहिए कितना है 120 रुपीया क्या एक ही बार में मिल गया जी नहीं इसे अलग-अलग point पर charge किया गया क्योंकि अलग-अलग point पर tax charge किया जा रहा है it is called multipoint taxation okay thank you very much